ये वीडियो आपने देखना शुरू किया है तो इसका मतलब है कि आपकी tatkal ticket कंफर्म नहीं हो पाती है, आप बुक नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो tatkal ticket आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, आप सीख जाएंगे। क्योंकि tatkal ticket कब बुक होती है, जब आपकी पेमेंट ग्यारह बजकर दो मिनट या तीन मिनट, मैक्सिमम तीन मिनट तक आपकी, ठीक है, तीन मिनट के अंदर अंदर आपकी पेमेंट हो जाए। अगर आप सेकंड क्लास की कर रहे हैं, अगर आप एसी में निकाल रहे हैं तो दस बज के अट्ठारह मिनट से पहले, ठीक है, दस पंद्रह पे ओपन होगा और दस अट्ठारह पर आपकी पेमेंट हो जानी चाहिए, ठीक है। तो इसमें आप क्यों नहीं कर पाते, कैसे कर पाएंगे, वो सब कुछ आपको सीखने को मिल जाएगा। देखो सीखने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, फिर टिकट बुक करके देखेंगे। जब टिकट करोगे तो आपकी पेमेंट देखोगे आप कैसे तीन मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर आपकी टिकट कंफर्म निकल आती है। देखो क्या करना है, सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपको देखिए शुरुआत से शुरू करते हैं बिल्कुल, ठीक है। एप्लीकेशन यहाँ से बैक करते हैं और ये कर दिया बैक, लॉग आउट कर दिया। लॉग आउट करने के बाद यहाँ पर देखो ये IRCTC की एप्लीकेशन है, इस पर टच करेंगे। जैसे ही टच करेंगे तो ये हमारे सामने क्या आता है, ठीक है। टच करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है और लॉगिन पर टच करेंगे, ठीक है। लॉगिन पर जब टच करोगे तो जब यहाँ पर लॉगिन मांगता है देखो, तो यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड भरना रहता है, ये नहीं करना। कैप्चा भरना रहता है, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना, ये सब कुछ आपको नहीं करना होता। इसके लिए उसके बाद आप क्या करते हो, लॉगिन पर टच करते हो, ठीक है। तो ये सब कुछ नहीं करना है। इसके लिए क्या करना है, आपको अपना फिंगर आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, फिंगर से, जैसे mobile का लॉक खोलते हो ना फिंगर से, फिंगर लॉक से, तो फिंगर लॉक से इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर टच करेंगे और यहाँ पर पिन नहीं भरना, फिंगर लगाएंगे और ये लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। तो पहला काम आपको फिंगर से लॉगिन करना है, फिंगर लॉगिन, ठीक है। अपनी उंगली mobile के पीछे या साइड में, जहाँ भी आपके mobile में टच स्क्रीन होती है, ठीक है। जैसे लॉक खोलते हो, ये कैसे लगाते हैं वो अभी सीख लेंगे वीडियो में आगे। पहले समझ लीजिए तैयारी क्या-क्या करके रखनी है। तो ये तैयारी आपको हमेशा ही इसी तरीके से करना है, ठीक है। चलिए दूसरा काम कर, क्या करना है वो आपको पता होगा कि दूसरा काम है मास्टर लिस्ट बनाने का। तो वो बिल्कुल सिंपल है, यहाँ माय अकाउंट पर, यहाँ अकाउंट पर टच करोगे, ठीक है, यहाँ पर अकाउंट पर टच करोगे, कहाँ टच करना है, यहाँ पर नीचे, ठीक है, यहाँ पर टच करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने ये ऑप्शन आते हैं और यहाँ पर टच करके माई मास्टर लिस्ट कहाँ गया, देखो यहाँ पर माई मास्टर लिस्ट का ऑप्शन आता है, ये रहा, ठीक है। अकाउंट पर टच करके माई मास्टर लिस्ट पे टच करके यहाँ पर अपनी मास्टर लिस्ट बना लेनी है, ठीक है। यहाँ ऐड पैसेंजर पर टच करना है, यहाँ पर नाम भर देना है जो भी भरना चाहो आप, ठीक है। यहाँ पर चलिए लिख देते हैं, चलिए यहाँ पर क्या लिख देते हैं, यहाँ पर कुछ भी नाम लिख सकते हैं, एक्स वाई जेड। यहाँ पर मान लीजिए हमने लिख दिया, आ, ये लिख दिया, मान लीजिए राहुल लिख दिया, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेनी है, वन वन या जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो पहले भर के रख लेना है, ठीक है। उसके बाद मेल फीमेल और यहाँ पर बर्थ प्रेफरेंस साइड लोअर, या आप नो प्रेफरेंस भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इससे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। tatkal ticket में कोई फ़र्क इतना नहीं पड़ेगा। या फूड नो फूड कर देते हैं और ऐड पैसेंजर पर, ठीक है। ये आपको आता होगा, ऐड पैसेंजर कर दिया, बस इतना काम आपको करना है। अब यहाँ पर दो काम आपने कर लिए, पहला काम फिंगर लॉगिन, दूसरा काम मास्टर लिस्ट बना लिया, तीसरा काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो अभी आप देखेंगे पेमेंट करने का, ठीक है। तो पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना है, चलिए यहाँ पर एक टिकट करके देखते हैं। पहले पहले आपको समझाने के लिए यहाँ पर नॉर्मल अपन करेंगे, ठीक है, साथ में प्रोसेस समझते चलना। ट्रेन टिकट पर टच करते हैं, बुक टिकट पर टच करते हैं। यहाँ पर ये देखो ये सिलेक्ट है क्योंकि आज हमने तत्काल की टिकट निकाली है एक, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या करना है, ये जैसे आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया फ्रॉम और टू, यहाँ पर जैसे जम्मू तवी है, पुणे है, या जो भी स्टेशन है, अपना स्टेशन जहाँ से आपको चलना है वह वो फ्रॉम में आ जाएगा, ये आपको पता ही होगा, और फिर टू में पुणे आ जाएगा, ठीक है। पुणे नहीं मतलब जहाँ आपको जाना है, जिस जगह की आपको टिकट बुक करनी है, ठीक है। ये कर लिया। यहाँ कोटा लिखा है, यहाँ जर्नल लिखा है, यहाँ तत्काल पर कर देंगे सिलेक्ट, ठीक है। और यहाँ पर तारीख जो है ऐसे रहेगा कैलेंडर में, तो अगले दिन की कर देंगे, ठीक है। उसके बाद सर्च ट्रेन कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे सामने ट्रेन आ जाती है और यहाँ पर जितनी भी सीट खाली रहती है, अभी तो आज की हो चुकी है क्योंकि, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसको ऐसे कर देते हैं और सर्च ट्रेन करते हैं। ये ध्यान रखना, यहाँ पर अभी जो है जर्नल कर दिया आपको प्रोसेस समझाने के लिए, तत्काल रखोगे तो भी सेम प्रोसेस आएगा, बस यहाँ आपको तत्काल सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद देखो प्रोसेस क्या करना है, यहाँ पर सॉरी एक बार यहाँ पर कर दिया सर्च ट्रेन। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे यहाँ आपका लिखा रहेगा तत्काल सिलेक्ट रहेगा, अभी नहीं सिलेक्ट किया आपको प्रोसेस समझाने के लिए, ठीक है, और कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ स्लीपर पर टच करते हैं, जो भी सीट खाली रहेगी, ठीक है, या एसी में आपको करना है, ठीक है, जो भी आपको बुक करना है वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर करते हैं और फिर यहाँ पैसेंजर डिटेल पर नीचे टच करना है। जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ पर मास्टर लिस्ट खुल जाएगी और यहाँ पर ये राहुल वाला किया ना हमने, ठीक है, ये कर लेते हैं मान लीजिए, और इसको भी करना है तो जितने भी पैसेंजर आप ऐड करके रखोगे आपके सामने लिस्ट आ जाएगी, सिलेक्ट पैसेंजर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, आपका मोबाइल नंबर यहाँ आपको दिखेगा, तो आप अपना रहने दीजिए, फैमिली मेम्बर है तो ठीक है। अगर आप चेंज करना चाहें फैमिली मेम्बर, क्योंकि उस पर मैसेज आता है, ठीक है, रेलवे जो पी एन आर कन्फर्मेशन का होता है वो मैसेज आता है, तो आप यहाँ चेंज करना चाहें चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फटाक से आपको स्क्रॉल करना है, बस यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसको ऑप्शन को सिलेक्ट रखना है भीम यू पी I. क्यों? क्योंकि अगर आप डेबिट कार्ड का सिलेक्ट कर लोगे तो कार्ड नंबर भरोगे, दुनिया भर की डिटेल भरोगे, तब तक टाइम हो जाएगा, ठीक है। तो यू पी I select करना है, रिव्यू जर्नी डिटेल पर टच करना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो साइड लोअर है, ठीक है, इसमें दोनों में साइड लोअर हो गया है क्योंकि दोनों को साइड लोअर नहीं कर सकते।
ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। जब आप प्रेफरेंस भरोगे, अगर सीट प्रेफरेंस भरते हो तो वहाँ पर आपको क्या करना है, सेम नहीं होने चाहिए। मतलब एक में साइड लोअर भर दिया तो दूसरे में अपर या कुछ, मतलब दूसरे में साइड लोअर नहीं आ सकता, एक में अपर आ गया तो फिर दूसरे में अपर नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे थ्रू भीम यूपीआई पे टच करके रिव्यू जर्नी डिटेल पर टच करेंगे फटाक से, ठीक है। जैसे ही टच करोगे यहाँ पर आपके सामने अवेलेबल सीट आ जाएगी। वेटिंग लिस्ट तो अभी आपको करके दिखा रही है इसलिए आ रही है, इसमें टिकट की हुई है अभी दिखा दूँ आपको, ठीक है। उसके बाद इसको स्क्रॉल करना है फट से और यहाँ पर कैप्चा भर देना है, कैप्चा, ठीक है, D seven T V U W, ठीक है। प्रोसीड टू पे कर देंगे और यस कर देंगे, ठीक है। चलिए, जैसे ही आप यस करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको फट से टच करना है प्रोसीड टू पे। जैसे ही टच करोगे अब यहाँ पर असली खेल शुरू होगा। यहाँ पर देख लो, यहाँ पर जो है क्या करते हैं लोग, टाइप करने लग जाते हैं। तो यहाँ आपको टाइप नहीं करना, आपको अपनी यूपीआई आईडी पेस्ट करनी है, ठीक है। यूपीआई आईडी कैसे पेस्ट करोगे, मतलब टाइप भी कर सकते हो अगर आपकी टाइपिंग स्पीड तेज है, ठीक है। नहीं तो क्या करना है, यहाँ पर यूपीआई आईडी डालेंगे और पे नाउ पे टच कर देंगे। जैसे ही पे नाउ पे टच करेंगे आपके सामने नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा, ठीक है, आपकी यूपीआई पर। यहाँ मान लीजिए फ़ोन पे से हमें करना है तो फ़ोन पे अपन ओपन कर लेते हैं, ठीक है। फ़ोन पे ओपन कर लिया, ओपन करने के बाद, ठीक है, इसको भी अपन फिंगर से वो करेंगे। यूपीआई आईडी क्या है, यहाँ पर आपकी यूपीआई तो फ़ोन पे या जिससे भी आपको पेमेंट करनी है उस पर आ जाना है और यहाँ पर टच करना है, ठीक है, होम स्क्रीन पर। और टच करने के बाद यहाँ पर देखो आपकी यूपीआई आईडी दिखती है, इस पर टच करेंगे और जैसे यूपीआई आईडी पर टच करेंगे तो यहाँ आपकी यूपीआई आईडी लिखी हुई आपको दिखेगी। कहाँ पर, यहाँ पर, ये देखिए। और यहाँ पर एक आइकन बना हुआ है ये वाला, ठीक है, इसको यहाँ पर टच करेंगे तो कॉपी हो जाएगी यूपीआई आईडी। यहाँ पर टच किया, ये कॉपी हो गई। अब ये कॉपी करके हमें पहले रखनी है, ठीक है, कब कॉपी करके रखनी है, पहले से। और यहाँ पर जो हमने टिकट बुक की है वहाँ पर पेस्ट करने के लिए पहले, मतलब आपको एंटर करने से पहले ये कॉपी करके रखनी है और वहाँ तुरंत दबा के पेस्ट कर देना है और फिर यहाँ आके पेमेंट कर देंगे। जैसे ही पेमेंट डन होगी, ठीक है, पेमेंट डन होते ही क्या करेंगे हम, अपना वहाँ पर पहुँच जाएंगे अपनी एप्लीकेशन पर और हमारी टिकट जो है कंफर्म बुक हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर कंप्लीट पर देखते हैं, यहाँ पर देखो, ये देख लो, ये तत्काल की टिकट की हुई है अपन ने, ठीक है। उसके बाद और आपको दिखाएं, ये देख लो, ये आज की टिकट है, ये झेलम वाली, ठीक है, ये भी तत्काल में बुक की हुई है, सॉरी कौन सी हो गई, ये झेलम, और ये देख लो, ये तत्काल में बुक की हुई है, ठीक है। तो इस तरीके से आप टिकट बुक कर सकते हैं और आराम से टिकट आपकी बुक हो जाएगी। बस ध्यान रखिए ग्यारह बज के तीन मिनट हो जाए तो उसके बाद आपको पेमेंट फिर नहीं कटवानी, पाँच के बाद तो बिल्कुल नहीं, पाँच के अंदर अगर पेमेंट डन हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो नहीं करना। और इस तरीके से आप करेंगे तो हो जाएगी, ठीक है। अगर कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।